अगे चल रहे हैं डर्मिंद्र भाई नितिन भाई और नितिन भाई साथ चल रहे हैं नमस्ति सर यह अमारे रॉशन भाई क्यों रोशन भाई आप यह था यह देखिए किसी भी तारीफ के तो मौताज है नहीं है सर और अपनी बहुत खूबसूरत और दूर की पतंगों के लिए ज्यादा मशूर भी है और काफी पतंगे पसंद की जाती है अलीगड में क्यों स्था काफी लोग आपकी पतंग लडाना पसंद करते हैं हमारे पसंद तो काफी करते हैं यह लोग जादा तर इनकी पतंगों को यूज करते हैं कि उस्ताद और कहीं परुखबाद वाला जो ओल इंडिया लड़ाये था मारी शारिक भाई ने आपकी पतंग का इस्तमाल करा था उसमें मतलूब बाई से जब उनका गेम लड़ा था तो उस से कैसा शौक चल रहा है अब कलीगड में तीन दिन के लिए भाई लोग आए हुए यह सब यह देखिए बहुत उम्दा बहुत ही शांदार हाँ दर्मिंद्र भाई यह देखिए उस्ताद की वाह क्या बात है ज़रा निकाल कर दिखाना चाहिए निदिन भाई याद में ले भाई के नगीने सारी दूर की बदंगे बहुत शांदार यह देखिए भाई नवी गद्दा मारा था और बहुत अच्छी बदंग गड़ा रहे हैं उस्ताद तो उस्ताद हैं सही बाद नेतिन भाई भी हमारे पतंग बनाया करते हैं दोस्तों और बतंग बनाने वाले यह किस तो बात होगी क्यों वैं बिल्कुल वेसे ही काम के और बिल्कुल सिखे हुए दोस्तों का ठड़ी लगे होते हैं खानेदार एक नमबर someday pleas, यह देखे क्या बात यह बहूत लिए अनको दोस्तोंनाट यह देख सकते हैं कहीं न कहीं जैसे हमारे इर्फान खानदानी साब की पतंग रहती है बिल्कुल काले काप ठड़े दोस्तों सेम वही वाला हाल हमारे रोशन भाई दोस्तों जी कहीं भी लडा दीजिए दोस्तों ये भाई भाई का नाम अरुन भाई हमारे हाथ में लेकर और भी कुछ डिसाइ में दिखा रहे थे और भाई आपका नाम मोनू भाई कल इनका गेम है हमारे मुकीम भाई से डाइमंड काइट क्लब ये देखिए दोस्तों क्या बात है बहुत शानदार ये जो नीचे हमारे उस्ताद अली नवाप शाब क्या पताग और ये देखिए अच्छे ये वाली श्चेटे बेच्की है और ये देखिए य टो कहीं भी लड़िया दोस्तों चोटे दू चोवारा चोवारे के मतलब से तो बाती क्या है जी चवारे के मतलब की पतंग और यह कई नगा हर सीटी लग रहा है उस्ताद इसमें क्या नय वाला खटी में जो लॉंच हुआ है भारी वाला वह देखिए तो यह ताजी बनी पतंग है काई नगी यह देखिए दोस्तों यह लीजे सर आपकी अमानत क्या बात है वह यह लिए